प्रणाम। 26 सितंबर 2022 के मुख्य समाचार प्रस्तुत हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कर्नाटक के चामुंडी हिल्स में मैसूर दशहरा समारोह महोत्सव का उद्घाटन किया। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि सरकार देश में स्वास्थ्य और चिकित्सा के बुनियादी ढांचों को मजबूत करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए आज शाम टोक्यो के लिए रवाना होंगे। आवासन और शहरी मंत्रालय ने कचरे से खिलौना बनाने से जुड़ी अनूठी प्रतियोगिता स्वच्छ टॉयकैथॉन की शुरुआत की। जम्मू कश्मीर में माता वैष्णो देवी मंदिर आज से आरंभ हो रहे नवरात्र अनुष्ठान के लिए पूरी तरह तैयार। भारत और संयुक्त अरब अमीरात व्यापक व्यापार आर्थिक साझेदारी समझौते का दोनों देशों के व्यापार पर सकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। देश में अब तक दो सौ सत्रह करोड़ अड़सठ लाख से अधिक कोविड टीके लगाए गए। भारत के औषधि उत्पादों का निर्यात मौजूदा वित्त वर्ष अप्रैल में अप्रैल से अगस्त की अवधि में बढ़कर एक सौ छियालीस प्रतिशत हो गया। कांग्रेस के पूर्व वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आज़ाद ने आज अपनी नई पार्टी का नाम ऐलान कर दिया। Philippines के उत्तरी द्वीपों में तूफान नोरू की विभीषिका के कारण हजारों लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। इटली में दक्षिणपंथी गठबंधन को अगली संसद में स्पष्ट बहुमत मिलने के आसार। अफगानिस्तान से पचपन अफगान सिख को लेकर एक विशेष उड़ान कल दिल्ली हवाई अड्डे पर पहुंची। उत्तर कोरिया ने अपने पूर्वी तट से समुद्र की ओर बैलिस्टिक मिसाइल दागी। अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक में यूक्रेन को लेकर रूस की कड़ी आलोचना की। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी क्रिकेट श्रृंखला का तीसरा और अंतिम मैच आज हैदराबाद में। महिला क्रिकेट में भारत ने इंग्लैंड को तीसरे और अंतिम एक दिवसीय मैच में सोलह रन से हराकर श्रृंखला तीन शून्य से जीती।